टॉप फिफ्टी शेयर्स में आपका स्वागत है। मैं हूं डिम्पी कालरा। तो आज फिर से हम यही समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आज डेरिवेटिव एक्सपायरी का दिन भी है, तो क्या इस समय बाजार ये पूरी तरह से अपने लेवल्स को यानी कि शॉर्ट कवरिंग को कंप्लीट कर चुका है या फिर अभी और शॉर्ट कवरिंग लास्ट के दो ढाई घंटे में आती हुई दिखेगी। हालांकि ये बात बिल्कुल तय है कि दो ढाई बजे के आसपास आपको एक वॉलेटाइल सेशन देखने को मिलेगा, लेकिन ठीक इस समय मध्यकाल में आप ये समझ लें बाजार के कि कौन से शेयर अभी चल सकते हैं, कहाँ पे बाजार पहुंच चुका है और आगे की रणनीति क्या होनी चाहिए। आशीष कयाल आज के हमारे मेहमान हैं, जिनसे हम ये समझेंगे टेक्निकली कि मार्केट के अंदर उनको कैसा बाजार दिख रहा है, और इस बीच कुछ एक ऐसे सेक्टर्स भी डिस्कस करेंगे जहां पे हम आपको ये बताएंगे इनमें तेज़ी है, उसमें से पसंदीदा शेयर कौन सा उनका और जहां पे अभी भी पैसा बन सकता है। इसके अलावा जो आज अलग अलग सेक्टर्स हैं उसमें आप देखेंगे Consumer durable shares काफ़ी अच्छा प्ले कर रहे हैं। आज हम जो बेरिंग बनाने वाली कंपनीज हैं उसके अंदर काफ़ी स्ट्रॉन्ग मूव है। आज कुछ छोटी फार्मा कंपनी चल रही है, I T के अंदर सपोर्ट है। ये कुछ एक ऐसी चीज़ें जिसके बारे में बातचीत करेंगे। कई दिनों से रुका हुआ ऑटो सेक्टर्स भी आज थोड़ा सा मजबूती दिखाता हुआ दिख रहा है। एस चांद का I P O आया है, इससे निवेशक कैसे दूर रहे, अब तक का कितना सब्सक्रिप्शन, इसके बारे में भी जानकारी होगी। और किन शेयरों में ब्रेकआउट है, लगातार ऐसे कुछ एक शेयर्स हम आपके सामने रखते हैं जहां से आपको अच्छा पैसा मिलता है, टेक्निकली ब्रेकआउट के शेयर्स हैं, तो यहाँ पे आज वो भी आपके सामने उतारेंगे। लेकिन पहले आशीष कयाल से एक बार ये पूछ लेते हैं कि उनको बाजार इस समय क्या लग रहा है। जिनके पास भी पोजीशन है, कुछ रोल ओवर अभी भी करना चाहते हैं, कईयों के नहीं होगी पोजीशंस, तो उनके लिए राय बेहद अहम है, सुनिएगा ज़रूर। आशीष, शुक्रिया पहले तो समय देने के लिए। आपकी रिकमेंडेशन क्या है Nifty पर? हमको अभी भी शॉर्ट कवरिंग के बाद अगली सीरीज में ताज़ा खरीदारी के जो हमारे सौदे खड़े हैं ये एज it is carry कर जाएं, रोल कर जाएं, या फिर सौदों को यहीं सेटल कर दें? बाजार को अगली सीरीज में नए तरीके से देखना होगा, शॉर्ट कवरिंग के लिहाज से नहीं देखना होगा।
नमस्कार डिम्पी। देखिए, जो ओवरऑल बाजार का रुख है वो फिलहाल पॉजिटिव है, कोई भी नेगेटिव इंडिकेशन फिलहाल नहीं मिला है हमें।
हम्म
नौ हज़ार ये रैली नौ हज़ार एक सौ से चलकर करीबन नौ हज़ार तीन सौ पचास तक आ चुकी है, तो रैली काफी हो चुकी है। ऐसे में चलते हुए जिन निवेशकों ने जो निचले स्तर पर पोजीशंस ली थी करीबन नौ एक सौ या नौ दो सौ के आसपास, राय यही हो यहाँ पर पचास परसेंट प्रॉफिट बुक कर लीजिए और रिमेनिंग पोजीशन के लिए एक ट्रेलिंग स्टॉप का मेथड अपनाइए।
ठीक है
नीचे में नौ हज़ार दो सौ अस्सी का एक स्टॉप लॉस लगा के रखिए। उससे क्या होगा कि प्रॉफिट इना इनका ऑफ the table ये हो जाएगा थोड़ा, और बाकी पोजीशंस के लिए अगर ट्रेंड ऊपर रेज्यूम होता है तो ये बने रह पाएंगे। यहाँ पर नौ हज़ार तीन सौ साठ तीन सौ सत्तर का जो एक आंकड़ा है वो पार करना इंपॉर्टेंट है। एक चैनल रेजिस्टेंस है वहां पर, अगर वो लेवल पार कर जाता है तो नौ चार सौ पचास का लेवल देख पाएंगे। इसलिए प्रॉफिट थोड़ा बुक करिए और रिमेनिंग कैरी करिए, ये राय होगी।
ठीक है, मोटे मोटे लेवल से एक बार आपने समझ लिया होगा कि जिनके पास भी दो सौ पॉइंट्स का गेन है, पचास परसेंट प्रॉफिट बुक कर लें, पचास परसेंट सौदे को आगे लेके जाएं। आगे का टारगेट नौ चार पाँच ज़ीरो है और इस बार का स्टॉप लॉस, जो आधी पोजीशन का स्टॉप लॉस है, वो नौ दो आठ ज़ीरो है। तो ये Nifty पर आया है। लेकिन ये सिर्फ आशीष की राय नहीं, बल्कि हमने कई दिग्गजों से और भी बातचीत की, जिसमें कुछ इन्वेस्टर ग्रुप भी थे, ग्लोबल पार्टिसिपेंट्स भी थे। उनका क्या कहना है, क्योंकि हमने बात की थी जिम रॉजर से, हमने बात की थी मार्क फाइबर से, और आज सुबह ही अरविंद सेंगर से भी हमने पूछा कि बाजार आपको कैसा दिखता है। इन तीनों का व्यू भी सुन लीजिए आप।
Well, the market's making new highs. Of course, the market thinks differently from me. I just don't like to buy things making new highs. I missed the move. It's not the first time I've missed a move in something.
hmm
Uh, everybody's bullish about most of the world right now. Mister Trump has got a lot of people very excited.
Hmm
India's making all-time highs. I don't like to move on a, jump onto a moving train. I'd rather buy Russia.
hmm
I'd rather buy China. I'd rather buy countries where things are not making all-time highs and where there may be better bargains.
The exposure to India is very small.
Hmm.
And especially considering I have seen studies by P W C, the auditing firm and consulting firm, that essentially in twenty, thirty years, India will be uh, the second largest economy in the world.
hmm.
Uh, that is possible uh, if everything goes well. And under these conditions, I think if you look at the global stock market capitalization, the U S today is fifty-three percent. The population of the U S is five percent of the world, and purchasing power adjusted, the G D P of the U S is maximum twenty percent, but maximum.
hmm.
So I would say uh, investors by and large are underweight India.
हाँ, मार्केट्स काफी जोरी में है इस टाइम और ऐसा लगता है कि थोड़ा सा they have gone too far too fast. Earnings जो अभी आ रही है उसमें अर्निंग्स are good और मिक्स, बट not ऐसा नहीं है कि अभी अर्निंग्स का सीजन इतना अच्छा जा रहा है कि stocks should be this far ahead, but अभी एंथुसियाज्म है, ग्लोबल लिक्विडिटी है और Indian economy is doing well, तो इसलिए I think सबसे बड़ा रिस्क यही है कि ये मार्केट रुकेगा नहीं। इतनी डोमेस्टिक सेविंग्स मार्केट में आ रही है कि अगर अगर फॉरेन मनी ज्यादा आया या नहीं आया, ये market this market has a lot of legs and it is probably going to run ahead of earnings fundamentals.
ठीक है, तीनों आपने इन्वेस्टर्स गुरु की एक बार बात सुनी होगी। जिम रॉजर्स कह रहे हैं कि India में भी वो निवेश नहीं करेंगे और रशिया उनको ज़्यादा अच्छा लगता है। मार्क फेबर कह रहे हैं कि हाँ, वो भारत में निवेश करेंगे किसी भी गिरावट में।
और अरविंद सेंगर ये बात कह रहे हैं कि देखिए अभी बात बिल्कुल ठीक है, बाजार और चलेगा, लेकिन एक बार रुक के या फिर ज़्यादा सावधानी के साथ ट्रेड करेंगे तो ही अच्छा लगेगा, नहीं तो आप कहीं ऊपरी लेवल पे किसी पर्टिकुलर शेयर्स या फिर किसी चीज़ में फंस ना जाएं। तो उस समय ये बात तो तय है कि इन रिकॉर्ड स्तरों पर आपको एक बार अपने निवेश निवेश की जो रणनीति है बहुत ही सोच समझकर और पैनी रणनीति बनाने की ज़रूरत होगी। फिलहाल Nifty आज झूल रहा है, सिर्फ हरे निशान और जो लाल निशान है इसकी जो रेंज है वो सिर्फ बीस पॉइंट की है। आज सुबह से इंडाइसिस देख लीजिए आप, बीस पॉइंट या तो ऊपर या तो बीस पॉइंट नीचे ही, इसी तरह की रेंज में मार्केट आज कुल मिला के अभी तक तो झूलता हुआ दिख रहा है। आज डेरिवेटिव एक्सपायरी है तो लेटर हाफ में शायद हमको ज़्यादा बड़ा मूव मिलेगा। अब हम स्टॉक स्पेसिफिक होते हैं और कुछ सेक्टर्स देखते हैं। सबसे पहले आज Consumer durable सेक्टर ही देखिए, ये अच्छा चल रहा है। हालांकि जी एस टी का बेनिफिशरी है, मानसून का बेनिफिशरी है, जो अभी तक रिपोर्ट्स आई हैं उसमें क्रॉम्पटन ग्रीव्स, खैतान, राजेश एक्सपोर्ट से कुछ एक ऐसे हैं जहाँ पे एक अच्छा आज मूव देखने को मिल रहा है इंस्पाइट ऑफ this के बाजार इंडेक्स ठहरा हुआ है। आशीष, इन तीन शेयर्स में से आपको कोई पसंद है क्या? अगर नहीं है तो आप अपनी राय भी रख सकते हैं।
देखिए, क्रॉम्पटन ग्रीव्स एक ऐसा शेयर है बेहतरीन प्रदर्शन किया है। अभी फिलहाल मेरे ख्याल से दो सौ पच्चीस दो सौ छब्बीस के लेवल पर चल रहा है ये स्टॉक और इसने एक लो बनाया था एक सौ चालीस के आसपास जनवरी के महीने में, वहां से काफी अच्छी छलांग लगा के ऊपर आया है। तो ओवरऑल ट्रेंड इस स्टॉक का पॉजिटिव है। ये शायद फिफ्थ वे में ऊपर है, इसलिए डाइवर्जेंस नेगेटिव आ सकता है, मोमेंटम थोड़ा कम हो सकता है, लेकिन फिर भी दो सौ चालीस का आंकड़ा है जो इसमें देख पाएंगे। नीचे में स्टॉप लॉस जो लगा के रखना होगा इस स्टॉक के अंदर करीबन दो सौ दस का स्टॉप लॉस लगा के रखिए, दो सौ चालीस का आंकड़ा इस स्टॉक के अंदर देख सकते हैं।
ठीक है, इस बीच कुछ एक और सेक्टर्स देखें जिसमें अच्छी खरीदारी है, उसमें आज बेयरिंग बनाने वाली जो कंपनीज है ना वो भी काफ़ी अच्छा प्ले दिखा रही हैं। चाहे आप एस एस के एफ को देख लीजिए या फिर और बेयरिंग की जो कंपनी है जिसमें एक मेनन बियर है और साथ ही टिम can, इन सभी शेयर्स के अंदर एक अच्छा मूव देखने को मिल रहा है। इसमें से आपको कुछ पसंद है आशीष?
देखिए, एस के एफ जो स्टॉक है वो बहुत ही बेहतरीन परफॉर्म कर रहा है और जो बेरिंग बनाने वाली कंपनीज है ये आपने काफी अच्छा चुना, चुना है, क्योंकि यहाँ पर अगर एस के एफ की चाल देखें तो करीबन एक हज़ार पचास पे एक लो बना था जो मार्च के पिछले महीने में बना, पिछले साल में बना था। उसके बाद से बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आया है, बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस है। और ओवरऑल अगर अभी पिछले कुछ दिनों में देखें तो ये स्टॉक करीबन पंद्रह सौ सत्तर अस्सी से चलकर अभी सत्रह सौ पचास के आसपास आ चुका है। तो ओवरऑल मोमेंटम भी बन रहा है, तो यहाँ पर निवेश भी किया जा सकता है लंबी अवधि के नजरिए से। अगर शॉर्ट टर्म ट्रेड करना चाहे तो जब तक प्रीवियस डे के लो के नीचे अगर प्राइसेस क्लोज नहीं होते यहाँ पर बने रह सकते हैं। ऊपर में टारगेट जो रखना होगा यहाँ पर चलकर सत्रह सौ सत्तर का एक टारगेट रख सकते हैं और नीचे स्टॉप लॉस जो लगा के रखना होगा थोड़ा दूर है वो सोलह सौ पचास। तो कोई भी डिप्स मिलती है तो इसमें बाइंग की जा सकती है।
ठीक है, जब हम बैरिंग के बाद बोल रहे हैं ना, इस बीच बैरिंग ही एक कंपनी है मेन एंड बेयर, इसके नंबर्स आ चुके हैं। अबीटा इसका आठ पॉइंट चार से आठ पॉइंट एक है, यानी कि ठीक ठाक है।
मार्जिन्स की जहां तक बात है वो थोड़े से कम हो गए हैं। पहले अट्ठाईस परसेंट मार्जिन पे ट्रेड करता था, अब ये करीब पच्चीस परसेंट के मार्जिन पे ट्रेड करता है। आय इसकी अच्छी आई है, आय के अंदर हमको इजाफा आते हुए दिखा है, तो it's a good sign कि अभी तक जो नंबर्स आए हैं मार्केट्स मार्जिन्स को थोड़ा सा डिस्काउंट करके उसकी आय और उसकी प्रॉफिटेबिलिटी पे ज़्यादा प्ले कर रहा है और विद the volume इस शेयर के अंदर मूव है। ध्यान रखें नतीजों वाले शेयर्स हैं, इसमें एकाएक काफ़ी बड़ा जंप और गिरावट आती है। फिलहाल प्राइमा फेसी जो भी नंबर्स हमने देखे उस हिसाब से लग रहा है कि शायद नंबर इसको ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करेंगे, अभी दो परसेंट ऊपर ही है। इसके अलावा एक और शेयर अगर आप देखेंगे तो आप देखेंगे कि सीमेंट कंपनीज के अंदर भी हमने कुछ हद तक वापस खरीदारी बनती हुई दिखी थी। दो तीन दिन से अच्छे चल रहे थे, कैपिटल गुड्स भी अच्छा चल रहा है। कैपिटल गुड्स के सामने आपके सामने कुछ एक आंकड़े रखते हैं। अब पहले तो सीमेंट देखिए, आज भी ज़्यादातर शेयर्स ऊपर हैं। रेन इंडस्ट्रीज तीन परसेंट ऊपर, ककाती आज दस परसेंट ऊपर है। आंध्रा सीमेंट के अंदर भी अच्छा मजबूती देखने को मिल रही है। प्रिज्म सीमेंट कई दिनों से चल रहा है। मैं एक शेयर इसमें से चुन रहा हूँ, आप आपसे नहीं, मैं खुद ही बता रहा हूँ आपको आशीष, वो है प्रिज्म सीमेंट। क्या अभी भी ले सकता हूँ या फिर जिनके पास पोजीशन है सिर्फ उन्हीं को Hold करने की राय देंगे आप?
देखिए, प्रिज्म सीमेंट का टिम्पी अगर ओवरऑल ट्रेंड देखा जाए तो पिछले एक दो साल में वो एक रेंज में चला है। ऊपर का जो रेंज है वो करीबन एक सौ तीस के आसपास का था, एक सौ तीस एक सौ पैंतीस। नीचे का जो एक रेंज था वो करीबन सत्तर के आसपास था। वो एक कॉन्ट्रैक्टिंग ट्रायंगल चल रहा है ऐसा लगता है, लेकिन यहाँ से ब्रेकआउट आने की गुंजाइश है। इसका जो एक रेजिस्टेंस ऊपर लेवल पे है वो करीबन एक सौ बीस एक सौ बाईस के लेवल के आसपास है। अगर वो लेवल पार कर जाता है, स्ट्रांगली ब्रेकआउट आता है उसके ऊपर, तो डेफिनेटली यहाँ से एक स्टॉक करीबन एक सौ तीस एक सौ पैंतीस की चाल दिखा सकता है, एक बहुत बड़ा ब्रेकआउट मिलेगा। तो राय यही होगी कि यहाँ पर निवेश किया जा सकता है। एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस मेंटेन करिए, क्योंकि मार्केट थोड़ा ओवरहीटेड है, तो एक स्टॉप लॉस के साथ ही काम करिए। नीचे में करीबन एक सौ दस का स्टॉप लॉस लगा के रखिए, एक सौ बीस पार करने पे एक सौ पैंतीस का टारगेट इस स्टॉक में देख सकते हैं।
ठीक है आशीष, आपकी नो डाउट मैं दो से तीन ट्रेडिंग पिक्स पूछना चाहता हूं, लेकिन एक साथ नहीं पूछूंगा, मेरे को एक एक करके बताइए। मैं एक दो कॉल्स आपको तो ब्रेक के बाद भी जानूंगा, लेकिन एक कॉल जो आपको लगता है इन स्तरों पर भी लेनी चाहिए, बाजार के ऑल टाइम हाई को भूल जाएं, वायदा एक्सपायरी को भूल जाएं और सभी सेंटिमेंट्स जो चल रहे हैं वो सब कुछ आपने उस लेवल्स के अंदर डिस्काउंट कर लिए। वो शेयर कौन सा है, उसका स्टॉप लॉस क्या है, उसका टारगेट क्या है, अभी एक शेयर बताइएगा, एक शेयर मैं आपसे ब्रेक के बाद भी पूछूंगा।
देखिए, L I C housing finance एक ऐसा शेयर है जिसने बहुत ही बेहतरीन रिटर्न दिया है अभी तक, और फिलहाल भी इसमें और मोमेंटम इंक्रीज ही हुआ है। ये स्टॉक का एक लो बना था छह सौ चालीस का, उसके बाद से जो अपमूव आया है उसमें मोमेंटम भी काफी स्ट्रांग है और पॉसिबिलिटी है कि ये स्टॉक करीबन थर्ड वेव में चल रहा है, इसलिए इतना मोमेंटम स्ट्रांग देखा जा रहा है। तो irrespective of broader market movement इस स्टॉक ने अच्छा प्रदर्शन किया, तो यहाँ पर निवेश किया जा सकता है।
स्टॉप लॉस अगर लगा के रखना होगा करीबन छह सौ पैंतीस का एक स्टॉप लॉस नीचे में लगा के रखिए। ऊपर का टारगेट इस स्टॉक के अंदर करीबन सात सौ दस का एक टारगेट लेके चल सकते हैं। स्टॉक के साथ काम करिए, ओवरऑल मोमेंटम अच्छा है, सेक्टर ओवरऑल आउट परफॉर्म कर रहा है। जो हाउसिंग फाइनेंस सेक्टर है उसने काफी अच्छा प्रदर्शन किया है, तो आगे चलकर ये काफी अच्छा स्टॉक है और अगर आप लंबी अवधि के लिए भी निवेश करना चाहते हैं तो इस स्टॉक में बनाए रह सकते हैं।